गाइज आज के डेट में जब से एआई ने दुनिया को कब्जा किया है ना, तब से एक चीज़ तो बहुत ज़्यादा नेगेटिव चल रही है, चोरी। हम आसानी से चोरी कर सकते हैं। अब चोरी का मतलब यहाँ पर मैं क्या कह रहा हूँ, आप थोड़ा पहले देख लो ताकि आप समझ जाओ। मैं अभी Google के इमेजेस सेक्शन पे हूँ और मैंने यहाँ पर लिखा है स्टॉक फोटोज। स्टॉक फोटोज में आप देख रहे हो बहुत सारे फोटोज आने लाजमी है, लेकिन अगर मैं बात करूँ स्टॉक फोटोज जो है वो बिकते हैं कई कई हजारों रुपए में, क्योंकि शटरस्टॉक वगैरह जैसी कंपनी है ये बेच के ही अपना रेवेन्यू अर्न करती है। अब देखो क्या हुआ कि मुझे फॉर एग्जाम्पल ये वाला इमेज लगा कि मुझे आज ये चाहिए क्योंकि मेरा कोई प्रोजेक्ट है जिसपे मुझे ये यूज करना है। बट आप ये देखो, जैसे मैं इसको डाउनलोड करूंगा, for example let's download it, और मैं इसको ओपन करता हूं तो गाइज इसमें तो आप देख रहे हो ना कि ये पूरा शटरस्टॉक टाइप का आपका वाटरमार्क आ गया है। क्या मैं इसको एज इट इज यूज कर पाऊंगा? तो ये तो मेरे लिए कोई इमेज ही नहीं हुई। अब शटरस्टॉक से या तो मुझे इसको बाय करना पड़ेगा तभी मैं इस इमेज को यूज कर सकता हूं, वरना मैं इस इमेज को यूज नहीं कर सकता और कोई तरीका मुझे निकालना पड़ेगा। तो और कोई तरीके में मुझे एक तरीका सूझा कि यार एआई ने दुनिया में तो ऑलरेडी कदम रख दिया है, तो क्या मैं एआई का सहारा ले सकता हूं? और आप यकीन मानोगे गाइज, एआई का सहारा लेते ही मेरा काम ये हो गया। जस्ट इमेजिन गाइज, ये शटरस्टॉक की बैंड बजा दी एआई ने। ये सारा वाटरमार्क इसने यहां से हटा के इस पूरे इमेज को इतना ओरिजिनल कर दिया है कि अब चाहो तो मैं इस इमेज को यूज कर सकता हूं। लेकिन हाँ, ये ध्यान रखना, इस इमेज को आप कमर्शियली यूज मत कर लेना। लेकिन अगर आपका कोई पर्सनल प्रोजेक्ट है, जैसे कि आपको उसको पब्लिकली नहीं दिखाना है या फिर कहीं चिपकाना है फोटो कॉपी निकाल के फॉर एनी पर्सनल यूज, जिसमें फॉर एग्जांपल कोई बड़ी बात ना हो जाए फ्यूचर में, आप उसमें तो एटलीस्ट यूज कर सकते हो। और अगर छोटी मोटी वेबसाइट रही या ब्लॉग रहा है तो उसमें भी यूज कर सकते हो, क्योंकि जब तक शटरस्टॉक के नोटिस में आएगा तब तक तो आपका ब्लॉग बहुत रैंक कर चुका होगा। तो इसीलिए ही मैं कह रहा था कि चोरी कितना आसान देखो हो गया है। अब इसको मैंने किया कैसे वो भी मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूं, ताकि आप इसको फ्यूचर में अगर आपको जरूरत पड़े कभी भी तो आप इस टेक्निक का इस्तेमाल करके ये चीजें कर सकते हो। तो मैं यहां पर आज जिस एआई टूल का इस्तेमाल करूंगा that is known as Canva. बिल्कुल सही सुना, canva ही एक वो टूल है जिसके अंदर जाके मैं विदाउट एनी डिजाइनिंग कोई भी स्किल के मैं इस चीज को अंजाम दे सकता हूं। Just look into it. So let's go to Canva, open it. देखो मैंने यही आपके सामने बनाया है। अब मैं एक और आपके सामने बना लेता हूं। जैसे फॉर एग्जाम्पल स्टॉक फोटोज में चलते हैं और कोई एक ऐसा फोटो लेते हैं जिसके अंदर बहुत सारा होलोग्राम या वाटरमार्क है। लाइक इसको मैं लेता हूं, तो लेट्स कॉपी, canva चलते हैं, पेस्ट करते हैं। और देखो ये चीज तो बहुत बड़ी बात नहीं है, इसको तो आप क्रॉप कर दो, ये तो हो जाएगा। लेकिन जो इमेज के अंदर चीजें है ना, इसको मतलब इस तरीके से पहले अगर जब तक एआई नहीं था तो मेरे बस की बात तो नहीं थी, लेकिन अब ये कितना ईजी हो गया आप देख लो। So let's do one thing, मैं इसको थोड़ा एक्सपैंड करता हूं ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। अब देखो ये एक इमेज है और अब आपके सामने मैं इसको प्रैक्टिकली करने जा रहा हूं। आप सीख के रखो। देखो मैं आपको ये नहीं कहूंगा कि आपको ये जरूरत आनी चाहिए या पढ़नी चाहिए, लेकिन जरूरत पड़ सकती है। अगर आपने सीख रखा होगा तो वो इमीडिएटली आपके लिए सॉल्यूशन होगा। तो अब यहां पर क्या करना है, इस फोटो को क्लिक करो, एडिट पे जाओ और यहां पर एक टूल है magic eraser. Just click on this magic eraser और यहां पर आपको थोड़ा सा ब्रश साइज अपने अकॉर्डिंग करना पड़ेगा। अब फॉर एग्जांपल ये देखो, ये शटरस्टॉक यहां पर लिखा है। अब मैं अगर इसको डिलीट करूंगा तो ये तो पीछे का पूरा डिलीट हो जाएगा, क्योंकि इमेज में से वो सारा पार्ट ही गायब हो जाएगा। लेकिन ये मैजिक इरेजर पता क्या करता है, अगर मैं सिर्फ इतने से पार्ट को यहां पर हाईलाइट कर रहा हूं तो आप देखो कि इसका एआई ये सेंस कर लेता है कि ऊपर का लेयर कौन सा है और नीचे का लेयर कौन सा है, और उस अकॉर्डिंग आपका सिर्फ ऊपर का लेयर इसने बिल्कुल गायब कर दिया। ये मैंने सिलेक्ट करना मतलब थोड़ा सा मिस हो गया था तो इसलिए ये रह गया, वरना देखो पीछे से बिल्कुल ब्लेंड कर दिया। ऊपर का लेयर इसने सिर्फ डिलीट कर दिया, नीचे के लेयर को रहने दिया है। लेकिन क्या ये पहले पॉसिबल था canva के अंदर? नहीं था। अगर ये एआई नहीं होता तो हमारे लिए ये मैनुअली करना बहुत चैलेंजिंग होता था। ऐसा नहीं है कि ये नहीं होता था, फोटोशॉप में पहले भी होता था, लेकिन फोटोशॉप में बहुत मैनुअल वर्क था। अब आप यहां पर देखो, ये वाला मार्क भी अगर मैं इसको क्लीन कर दूं तो यू विल बी शॉक्ड कि ये कितनी बिल्कुल प्रिसाइसली क्लीन करता है, देख रहे हो। सो गाइस इस तरीके से लेट्स डू वन थिंग, मैं सारे क्लीन कर देता हूं। सो गाइज अब आता है चैलेंजिंग पार्ट, क्योंकि अभी तक मैं जो डिलीट कर रहा था वो था बैकग्राउंड, जो कि ऑलरेडी ब्लर था, तो उसमें से फर्स्ट लेयर को निकालना शायद एआई के लिए इजी हो। लेकिन क्या अब इस इमेज में अगर मैं ये मैजिक इरेजर को इस्तेमाल करूंगा तो क्या वो उतना ही एफिशिएंटली काम करेगा? तो ये देखने के लिए अब जल्दी से काम करता है, मैं जल्दी से फिंगर क्रॉस करता हूं और देखता हूं कि कहीं ये शक्ल वगैरह बिगाड़ तो नहीं देगा, या फिर स्वेटर ये जो पहना है इसने ये बिगाड़ तो नहीं देगा। So let's do one thing, मैं इसको मैजिक इरेज करने की कोशिश करता हूं, क्योंकि यहां पर ऑब्जेक्ट जो है ये काफी ज्यादा टफ है इसको रीड करना। So let's finger cross again and will see. So guys can you see the real magic? Tool का नाम इसने जस्टिफाई किया है, यहां से कहीं पर भी एक छोटा सा क्रीज भी खत्म नहीं हुआ है उस मैजिक इरेजर की वजह से। एआई इतना एफिशिएंट है। तो गाइज एआई का जमाना है, एआई हमें इस्तेमाल सच में करना शुरू कर देना है। इसमें जितना हाथ साफ कर सको आप एआई को अपना असिस्टेंट बना लो, गुलाम बना लो। बचपन में हमने एक मूवी देखा था अलादीन का चिराग। तो गाइज सच में एआई एक जिन है जिसका अपना कोई अस्तित्व नहीं है, लेकिन वो अपने मालिक की बातों पर हर चीज कर सकता है। तो AI is almost like that. तो इसको घिसते रहो, जिनसे विश मांगते रहो, ये करता रहेगा, लाइक जो अभी मैं आपके सामने करके दिखा रहा हूं। तो गाइस फाइनली हमारा इमेज तैयार हो गया है लाइक दिस। गाइस इमेजिन जिसमें कि इतना वाटरमार्क था, क्योंकि चोरी से बचाने के लिए शटरस्टॉक ने पूरे इमेज को छोटे-छोटे होलोग्राम और वाटरमार्क से भर दिया था, उसको आज की डेट में अपना बना लेना कितना इजी हो गया है। This is what the AI age. तो गाइज ये तो एक यूज था, लेकिन इसको यूज केस में मत लेना कि कहीं आप किसी के फोटोज को चुराते हुए फिर रहे हो, बिल्कुल भी नहीं।
मैं अब आपको इस टूल का जो रियल यूज़ केस है उसका एक एग्जाम्पल और दे देता हूं ताकि आप एक्चुअली में इस टूल को जिस पर्पस के लिए बनाया गया था आप उसको इस्तेमाल करो। तो चलो अब जो मैं आपको दिखा रहा हूं इस तरीके से इस टूल का रियल यूज करना प्लीज। हाँ, बाकी ये मत कर देना कि मैंने सिखाया है तो आप मेरा नाम ले लोगे यार मैंने सिखाया इसलिए आप यूज कर रहे हो, बिल्कुल भी नहीं। So let's come to the real use case. देखो अब मेरे पास मान लेते हैं एक प्रोजेक्ट आया जिसके अंदर मुझे एक वेकेशन की फोटो बनानी है, तो मैं यहाँ पर जाके एक बैकग्राउंड ढूंढता हूँ। तो मैंने यहाँ पर वेकेशन फोटोज लिखे तो मुझे बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस अब मिल गए हैं वेकेशन फोटोज के, लेकिन ये तो बाय डिफॉल्ट किसी और का बना हुआ है, है ना। तो अब जो मैं आपको यहाँ पर दिखाने जा रहा हूँ ये है इसका रियल यूज केस जिसका सच में आपको फायदा होने वाला है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे मान लेते हैं ये वाला, मैं इसको लूंगा और मैं चाहता हूं कि यार ये जो वेकेशन लिखा है ना इसको डिलीट करना है क्योंकि ये इमेज बहुत अच्छी लग रही है, या फिर ये वाला जो इमेज है ये बहुत ही शानदार लग रहा है मुझे कि इसके अंदर आसमान का जो ये कलर है बहुत तगड़ा है, लेकिन मुझे ये प्लेन नहीं चाहिए। ऐसे कोई भी रीजन हो सकते हैं, ठीक है। तो यहां से फॉर एग्जाम्पल ये वाला लेते हैं, इसको कॉपी करते हैं और मैं दोबारा यहां पर जाता हूं एंड लेट्स ऐड पेज, इसको यहां पर एंटर करते हैं, इसको फिट करते हैं यहां पर इसके अकॉर्डिंग, एंड देन हम इसका काम स्टार्ट कर देंगे। सो फॉर एग्जांपल अब मुझे ये प्लेन यहाँ से हटाना है। सिंपल तरीका वही है जो मैंने आपको बताया था कि आपको एडिट फोटो में पहले क्लिक करना है और उसके बाद मैजिक इरेजर में जाना है एंड देन अब देखो जैसे यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट बड़ा है तो मैं ब्रश साइज को थोड़ा बड़ा कर लूंगा लाइक दिस, और फिर मैं यहाँ पर इस पूरे को यहाँ से एक ही बार में डिलीट करवा दूंगा like this. Again finger cross, मैं ये फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ, देखते हैं कि इतना बड़ा ऑब्जेक्ट जो है वो हटेगा क्या। सो लेट्स सी, अगर ये हट जाएगा तो गाइज मैं कहूंगा कि इससे बेटर एआई टूल अपने मैंने लाइफ में नहीं देखा है। एंड दिस इज कमाल गाइज, दिस इज कमाल, पूरा का पूरा प्लेन गायब हो गया। आप डिफरेंस चेक कर लो, ये है एक इमेज मैं आपको दिखा देता हूं और ये है जो हमने बनाया है, दोनों का डिफरेंस देख रहे हो गाइस, बिल्कुल आसमान वैसा का वैसा रह गया और पूरा का पूरा प्लेन जो है वो गायब हो गया है। तो ये था रियल यूज केस। एक और फटाफट से कर लेते हैं आपके आंखों के सामने, थोड़ा सा टफ कुछ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये तो शायद आसान था कि पीछे का बैकग्राउंड इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं था, तो कुछ टफ लेना बनता है और टफ के चलते मैं काम करता हूं, ये वाला लेते हैं गाइस। इस इमेज को यहां से मैं पिक करता हूं और लेट्स सपोज कॉपी इमेज करके यहां पर आते हैं एंड देन पेस्ट, देन इसको सेट करते हैं यहां पर इसके साइज के अकॉर्डिंग। और अब पता है मैं क्या चाहता हूं कि मैं ये चाहता हूं कि ये लड़की यहां से बिल्कुल गायब हो जाए, ये लड़की, मुझे तीन ये बच्चे चाहिए। तो क्या ये पॉसिबल है? अब इस पॉसिबिलिटी को जानने के लिए, क्योंकि बैकग्राउंड बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, यहां पर पेड़ है और नीचे यहां पर जमीन है, तो दोनों को मैच करना है, इसको पीछे घर भी है, तो क्या ये मैच कर पाएगा? तो यहां पर इसकी ये असली परीक्षा होगी। सो अगेन अब बड़ा वाला फिंगर क्रॉस और देखते हैं कि ये कितना पॉसिबल है। सो लेट्स, मैं इसको बड़ा करता हूं और सबसे पहले मैं लड़की को यहां से सिलेक्ट कर लेता हूं लाइक दिस, विल सी.
टच वुड सब कुछ ठीक रहे और मेरा काम जो है यहाँ पर बन जाए। गाइज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कॉम्प्लिकेटेड Image है और मैं खुद भी घबरा रहा हूँ। सो गाइज यहाँ पर देखो यही चीज है कि काम तो हुआ है लेकिन वो एक इफेक्ट सा छोड़ गया है कि यहां पर कोई ऑब्जेक्ट था, इसने पूरी तरीके से ब्लेंड नहीं मतलब कर पाया। तो क्या ये चीज यहीं पर ही छोड़ दिया जाए? तो मैंने यहां पर एक और ट्रिक का इस्तेमाल किया है कि मैं थोड़ा-थोड़ा इसको यहां से मैच कराने की कोशिश करूंगा कि अगर ये जमीन है तो मैं इसको एक काम करता हूं, थोड़ा सा और छोटा करते हैं और मैं इसको बहुत लाइटली इसको मैच कराने की कोशिश करता हूं फिर से, एंड विल सी कि अब ये मैच होगा क्योंकि ये इस लेयर को भी गायब कर देगा जो कि छूट गया छोटा सा। देखो गाइस मैच हो रहा है, देख रहे हो। तो अगर मैं इसको छोटा छोटा इसको यहां से प्यार से इसको ब्लेंड करने की कोशिश करूं तो ये हो रहा है। और यही एक तरीका है कि अगर आपको प्योर तरीके से अपना पूरा Image को हटाना है बिल्कुल नेचुरल तरीके से, तो आपको इस Image के साथ इसको ब्लेंड करने के लिए ऐसे ऐसे आपको स्ट्रोक्स बनाने पड़ेंगे कि इसके साथ ब्लेंड हो जाए, किसके साथ, इस पेड़ के साथ ब्लेंड हो जाए, लाइक दिस। मैं इसको ब्लेंड कर रहा हूं इस तरीके से। सो गाइज ये थी कहानी आज के इस वीडियो की। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको सच में एक वैल्यू देके गया है और आज अगर इस वीडियो से आपको वैल्यू मिली है तो शेयर करना मत भूलना। इससे क्या होता है कि मेरे इस वीडियो की रीच बढ़ती है और आप जैसे बहुत सारे जो लोग थे जिनको इसकी ज़रूरत थी उन तक ये वीडियो भी पहुंच जाती है। दोनों का इसमें फ़ायदा हो जाता है और उस फ़ायदे को दिलाने वाले कड़ी बनते हो आप। लेकिन अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, उससे मेरा मोटिवेशन अप होता है। बाकी अब मैं आपसे एक चीज़ पूछने वाला हूँ कि अगर आपको ये Tool मिल रहा है तो इस Tool का आप रियल यूज केस क्या निकाल सकते हैं और फनी फनी यूज केस आप इसका क्या निकाल सकते हैं, मुझे एक बार जरूर बताना कमेंट में, क्योंकि इससे क्या होगा कि हम लोगों का इंटरेक्शन बढ़ जाएगा। मैं जैसे आप लोगों से बात कर पाता हूं तो कमेंट के थ्रू आप मुझसे बात कर पाओगे और मैं आपके उन कमेंट्स को पढ़ के थोड़ा सा हंस लूंगा कि किस टाइप के और यूज केस इसके बन सकते हैं, या तो फनी हो या रियल में कोई अगर आपका काम का यूज केस हो तो मुझे जरूर बताना। बाकी ऐसे ही दिमाग ठनकने वाले वीडियो जो है मैं आपके लिए कंटिन्यूसली लाता रहूंगा इस पर्टिकुलर चैनल पे, तो उसके लिए आपको subscribe करके रखना पड़ेगा bell icon के साथ। बाकी मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज यूं ही दिमाग ठनकाते रहिए।